श्री प्राण नाथ प्यारे कीज़े रुह तेती जादी जानियों जेता दिल में चुबेहा का अंग जो अंग इर देना आयां रुह के तेती फरामोशी संग श्री क्रेश्ण का नाई आलाल कीज़े पूर्ण ब्रह्म प्रमात्मा का स्वरु प्रदाय में अंकीत करने की बात कह रहे हैं जैसे वो अंकीत होता है तो उसके अनुशार आत्म जागरित होती है ये बतातो रहे हैं पूर्ण ब्रह्म प्रमात्मा के अंगों को उनका अंगा ऐसे है ये है उनको अपने रिधाय में अंकीत करके देखो तो ये अभी तक वरण करके बताया पहले अंगों का अभी तुम सहिम देखो जागरित हो करके तो इससे तुम्हारी परात्मा जागरित होगी तो वो समझा रहे हैं ताथे जूरू आरशाजिय में की सो क्यों न करे उपाए यदि इस प्रकर्शे जागरिती होती हो तो फिर परमधाम की आत्मा प्रयत्न क्यों नहीं करेगी लेहा का स्वरूप है रदेमिने और देवे सब उड़ाए पुरून ब्रह्म परमात्मा के स्वरूप को रदाय में रख करके बाकि सब चीज को उड़ा देती है काने का ताथ पर यह दूसरे तरफ कहीं भी मन नहीं लगाएगी अंतकरण की वृत्तियां इदर उदर नहीं भटगेगी पुरून ब्रह्म परमात्मा के चरणों में लगाएगी और उनके स्वरूप को ही रदाय में अंकित करके उसी में मस्त रहेगी इसका विनारुप के दिल चुबे ना सूरत हाका पुरून ब्रह्म परमात्मा का स्वरूपकरधाय में अंकित नहीं होता है इन्शब से भी विशेश क्या है हक हुकुमे चुभे मुतलगा पूर्ण प्रमपरमात्मा चाहते हो उनका आदेस होता है तो अवश्य ही उनका शौरु प्रेदाय में अंकित होगा उनके चाहे बिना संभव नहीं है मुहे दिल में हुकुमे यह कया जो दिल में आवे हक मुख तो पूर्ण प्रमपरमात्मा के आदेस से मुझे भी यह समझ में आई कि यदि मेरे रिदाय में पूर्ण प्रमपरमात्मा का मुखमंडल अंकित हो जाता हो तो खड़ा होए मुखरूह का हकस्व होए सनमुख तो परमधाम में परात्मा का मुखमंडल भी जाकरित होगा और पुर्ण प्रह्म परमात्मा के श्वरूप का दर्शन करेगा उनके सम्मुख क्योंकि परात्मा तो उनके सम्मुख ही बैठी हुई है तो उनका मुखमंडल जाकरित होगा और पुर्ण प्रह्मा को देख पाएगी अधोर हरवटी नाशिका दंत जुवा और गाल तो मुखमंडल में क्या है अधर है हरवटी चिवुक नाशिका दंत जुवा जुवा बगरे दंत दंत वली जुवा गाल ये कपुल गाल प्रदेश जो अंग आया हा का दिल में उठे खणज है रुवा अंग उसे मिशाल जो जो अंग हमारे रिदय में अंकित हो जाएंगे उस प्रकरशे हमारी पराइत्मा जाकरित हो जाती है जो तुम रहे हाका नाइना नको तो नजर खुले रुवा नाइना यदि तुमने पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के नाइन कमलों को रिधाय मंकित कर लिया तो तुमारे भी दृष्टी खुल जाएगी परात्मा की तब आशिक और मासुक की होए नए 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 नसे साइना तब आशिक और मासुक अनुरागिनी आत्मा और पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के बीच आखों से भाच्चित हो जाएगी आखों के संकेत को आत्मा समझ पायेगी जो हका निलाट आवे दिल में आवे श्रवन जो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का ललाट प्रदेश रिदाये में अंकित होगा इसके साथ साथ में श्रवन भी अंकित हो जाएंगे तो पूरा मुखमंडल अंकित हो जाएगा दो आंग खड़े होए रूह के जो होवे रूह मोमेन जो परमधाम की आत्मा होगे पराात्मा उसके तो दोनों ही आंग ललाट भी और श्रवन भी ओ दोनों ही जागरत हो जाएंगे तो पूर्ण प्रह्म परमात्मा के मुखमंडल को पूर्ण रूफ से वात्मा दर्शन कर पाएगी भौ भृकुटी पल नाशिका सुन्दर तिलक हमेश तो भौ है तो भौ है तो भृकुटी है पल, पलक, नाशिका, सुन्दर तिलक हमेशा सुन्दर तिलक दिखाई देता है, वो तिलक मुखमंडल में तो यह सारी चीज़ें आती है दोर शुबा मुखमंडल की शुबा बड़ी गवर है, क्यों कहों जो तो नूरकेश है, तो नूरकेश भी कैसे हैं, बड़े प्रकास बिखिरने वाले हैं तो इस तरह से पूरे मुखमंडल में केस के भी दर्शन होंगे, श्रवण के भी होंगे, ललाट के भी, ललाट में तिलक हैं, आँख हैं, और पूरा पूरा नाक, मुख बगिरे यह सारे मुखमंडल उसका दर्शन करते हैं तो इस तरह से ये सारे ये सब रिधाय में अंकित हो जाएंगे तो इस तरह से परात्मा का मुखमन्डल भी जागरित होगा ये अंग जेते मैं कहे आवे रुव के हिर देह का मैंने जितने अंगों का वरणन की आवी तक वो सारे अंग पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के यदि आत्मा के रिधाय में अंकित हो जाएं तो तेते अंग रुह के उठा खड़े होए बेशक वेव अंग परात्मा के जागरित हो जाएंगे खड़े हो जाएंगे कहने का तात्पर जागरित होंगे पाग बनी शिर शारंगी इन जुवां कही इन जाए अब मुकुमंडल की बात कर रहे हैं तो फिर साथ में पाग की भी बात की तो पाग भी शारंगी के आकार का पाग है बहुत सुंदर है इसका वर्णन इस जुवाद से नहीं हो सकता यह जुगत जोत क्यों कहों जोह के बाद ही दिल लाए तो पुर्ण प्रह्म परमात्मा दिल लगा करके उसको बानते हैं अपने शेर पर तो प्रह्मात्मा यह देख करके बड़ी प्रशन होती है तो इस युक्ति का वर्णन में क्या करूँ अतन्त सुवा सुंदर चड़ती चड़ती तरफ चार चारों तरफ उसकी सुवा एक से एक आगे चड़ती हुई जाती है जिदर से देखो उधर ही वो सुवा बढ़ती हुई देखाई देती है जित देखो तीत आधी का शुभा नावे महे सुमार जिदर देखते हैं उधर ही वो विशेश लगता है तो इसलिए शुभा का कोई पाराबारी नहीं है एक हैडा ही रदेख रही है दिल में रहे दायम उनका बक्षस्थल को यदि हम अपने रिदाय में अंकित कर पाएंगे तो हमें इसा बना रहेगा सो हैडा अंग रूह का उठ खड़ा हुआ कायम फिर ब्रमात्म के परावत्म का बक्षस्थलबे जागरत हो जाएगा पुर्ण ब्रह्म प्रमात्मा के अंग प्रत्य अंग में जो जो अंग नहीं दिखाई देंगे उसके दिल में अंकित नहीं होंगे उतने उतने अंगों में आत्मा के फरामोस योगी नीद होगी तो यह समझना चाहिए जवा हक अंग आया दिल में, सुरुवा अंग आया माहे हुस, जैसे ही पुर्ण प्रमात्मा के अंग रिदय में अंकित हो जाते हैं, तो फिर परात्मा के वे-वे अंग हुस में आ जाते हैं, और काम करने लग जाते हैं। पीठे, प्रिष्ट भागे, खबा है, सकंद प्रदेश, तो वो पूरा-पूरा सकंद प्रदेश, और तो ये खबा और कांद में, दोनों कहने से पूरा-पूरा आ गया, सकंद प्रदेश, तो और वो केस के साथ में, तो क्योंकि केस यहां तक लटके हुए है, और बड़े ग जब द्रड़ हो ये तब रूँआ आया देखो आवेस जैसे ही ये अंग रिधय में द्रड़ हो जाते हैं तो मनु परात्मा जागरत हो करके नो तुसको तो एक प्रकर से जूस ही आ जाता है कि हरे अभी तक हम कहां बोल गए थे ऐसा उनको ख्यालाने लग चाएगा तो अब बाजू के देखेंगे तो दोनों तरफ के बाजू है और यहां यह भाग है श्कंधश से यह यहां का भाग है वो मच्छा है फिर यह कोनी है और कांडा कलाई है कलाई है और ये भागे का और ये मड़ी वंद तो हाथ का तो ये पूरा-पूरा भाग हो गया हक के अंग हिरदे आए तब रुप खड़ी होई एक हक साथ जब ये अंग भी ये भी दिखने लग जाएंगे तब आत्मा अवश्यों खड़ी हो जाएगे एक साथ में पहुँचे हाथेली अंगुरी नख लीके रंग सलूक अब अस्तकम उसके पूरा एक बाजू की बात कर रहे हैं यह अस्ता कमल में पहुँचे तो यह पहुचा है यह अथेली है और अंगुरी नख लिके रंग शलूक और यह अस्ता रेखाएं इन में जोब जो सुन्दरता दिखाई देती है पुर्ण ब्रह्म परमात्मा के अंग प्रतेंग यह सुक्स्म रूप से भी तो रिधाय में बैठ जाते हैं मतलब इनको बारी की से बारी सुक्स्मता से तो एक-एक अंग को आत्मा याद कर लेती है अब निमखना होए रूप चुका अब एक शण के लिए आत्मा जागरत होने में चुकेगी नहीं वो जागरत होई जाएगे नख अंगुठे अंगुरियां नीके ग्रहियेह का कदम जैसे अस्त कमल की बात के ऐसे चरण कमल की बात करते हैं तो उसके भी नख अंगुठे अंगुठे अंगुलियां और पूरे-पूरे चरण कमल को ग्रहन करते हैं रिधाय में तो सोई नख अंगुरियां पाउं रूओं के खड़े होता माय दम तो वो वो अंग तो फिर आत्मा के जागरत हो जाएगे तो फिर आत्मा खड़ी भी हो सकेगी माय दम का तात्वरियां उसी एक्षण तो सांस लेने से भी पहले दम तो सांस के लिए बुलते हैं तो यहां उसी एक्षण तत्काल जब हक चरण दिल द्रड धरे तब रूओ खड़ी होई जान जब पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के चरण कमल रिधाय में अंकित होंगे तो आत्मा खड़ी हो जाएगी फिर चल भी पाएगी हक अंग सबहिर दे आये तब रूओ जागे अंग परवान तो इस प्रकार तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के अंग जैसे ही रिधाय में अंकित हो जाएगे तो निश्चित रुप्षे परवान है वो प्रमान के रुप में भी होता है तो यह निश्चित रुप्षे वात् अग्तरित हो जाएगी। मोहरा मतलब तो जैसे ये किनार का भाग है तो मुह का भाग है तो वह चुडीदार है और नेफा इजारबंद तो उसमें नेफा है ये सब हरे रंग बुटी गुए न कस जैसे ये इजार है तो पाईजामा है वह केशरिया रंग का है और उसमें फिर उपर जो नेफा है तो वो हरे रंग का तो उसमें भी अलग-अलग प्रकार की बुटियां बगरे है और उसमें फिर वो इजारबंद है उसमें भी अलग-अलग प्रकार के रंग है तो कई नकाशि की हुए हो इस प्रकार्श चित्रित हैं हके शोबित भली सनन्द तो ये सब पुर्ण प्रह्म परमात्मा के अंग में बड़ा ही शोबित है क्यों को जुगत जामे की अब उसके उपर जामा है तो उसकी युक्ति पूर कैसे के बताएं तो जामा है वो सफेद रंका है हरे पर उज्वल दावन तो वो नेफा जारबंद तो उसके हरे पन के उपर में सफेद है तो सफिद में हरापन भी दिखता है, तो अरे पर उज्वल दावन, तो उज्वल सफिद रंका है, तो वो अंदर की थोड़े-थोड़े आभा दिखाई देती है, निपटशो भी तब मीही, बेलिया, उसमें भी बड़ी सुक्समरूप से बनी हुई लताएं बगरे ऐसी चित हैं, वो भी बड़ी सुन्दर हैं, जहाई उठता आती रोशन न तो उससे आभा निकलती है, बहुत सुन्दर और बहुत प्रकास वाली निकलती है, एक स्वेत रंग जामा कया, तो एक स्वेत रंग का जामा ऐसा कहा, माएं जवेर जुगत कई रंग उसमें अलग-अलग प तो उन में से जो प्रकास निकलता है, उसका वरणन क्या करें, तो यह तो परमधाम के रतना है, उनकी चमक तो दुनिया से अलग विशिष्ट प्रकार की होगी, दुनिया में तो प्रकास से उनको देखना पड़ता है, उससे चमकते हैं, और परमधाम के यह रतना है, स्वत तो उसके किनार में कई प्रकार के रंग के रत्न बगरे जड़े हुए हैं बेली नकस फूल अकेते कहूं तो उसमें बिभिन प्रकार की लतायं की तहें फूल हैं ऐसे पत्ते बगरे तो कितनी उसमें करें अवकास भर्यो जलकार उसमें से जो जलकार चमक निकलती है वो पूरे आकास में छा जाती है एक जलकार मुख कहता हूं माय कई सलो की सुखदाय मैं तो एक चमक की बात बता रहा हूं अपने मूँ से वैसे तो उसमें इतनी सुन्दरता है माय सलो की सुखदाय बहुत अनन्दित करने वाले सुन्दरता उसमें है इस जिवा के द्वारा उनके रंग है उनका प्रकास है उन प्रकास की तरंगे उन सब का वर्णन ही नहीं हो सकता है तो यह तो उपर उपर से प्रकास बता दिया जामा जुड बैठा अंग पर कोई अचर जखुबी लेता है तो यह जामा के इस प्रकार्श है कि मानों शरीर का एक भाग अंग की तरह से तो ऐसे जुड करके बैठा हुआ है कोई अचर जखुबी लेता उसकी विशेष्ता भी आश्चर जनक है शोभा शलू की सुखक्यों कहुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ दोनों तरफ वाजू में तो केवडे का केतकी फूल की तरफ से उसका फूल चितरित है कंठ बेली दव गिरवान तो यहां पर न यह जाना है कैसे है कि इस तरफ से उपर निचे होता है इधर से और इधर से आता है तो यहां बानते हैं इधर बानते हैं तो यहां दोनों और से आता है तो यह कंठ में बेली दव गिरवान गिरवान है वो भी गिरवा का ही है तो ये जामे का गला तो वो ये कंठ हो गया और जामे का भी गले में किनारी है न तो वो दोनों तर्व से दो लताओं की भाती बड़ी सुन्दर शुश्वित होती है ये जुगत जुवां तो कहें जो कचु होए इन मान तो इस शुभा को ये इतनी सुन्दर शुभा है वो किनारी पर वो लताओं की तो उसका वरणन तभी हो सकता है इस जुभा से जो कचु होए इन मान उसका ये कोई दूसरा कोई उधारन दिया जा सकता हो तभी उसका वरण तो नहीं सकता है, उधारन तो दिया नहीं जा सकता, कटाव कोत की कांद पीछे, कंद प्रदेश के पीछे बाग में बिना, तो वो कोत की केत की केवडे का फूल है, उस तरह के चितर चितरित है, उपर फुंदना हारों के, और उपर हारों के फुंदने हैं, तो हारों के उसमे जो हार की गांट है तो उसमें से लटकने है तो जुमके जुल रहे हैं लटक रहे हैं तो उस तरह से है रुव जो जागरत अरश की सुखलेशी बक्ठाईत है जो आत्मा पर फरमधाम की आत्मा यह जागरत होगी तो उसको इसा और दृश्य दिखाए देंगे और वो आनंदित होगी बाहें चुड़ी और महरियां चुड़ी अचरज जुगत तो बहां में चुड़ी है और उसमें भी महरी तो यह जामें की महरी यह किनार है चुड़ी अचरज जुगत तो वो भी चुड़ी की तरह से लिखाई देती है और आश्चेर जनक ऐसा होता है चुड़ी तो है यह साथ साथ में वो भी इस प्रकार चितरित है कि वो भी चुड़ी जहीं से लगती है निपटमी ही महरी यह से चड़ती सोवित और वो चुड़ी है महरी से भी और ज़्यादा सुशोवित होती है आए वस्तर अहिरदेहक के रुआ अपने पहने बनाए जैसे पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के अंगों के वस्तर बगरे ब्रह्मात्मा के रिधाय में अंकित हो जाते हैं तो ब्रह्मा आत्मा के वश्ट्र उनको लगता है कि हमने भी वश्त्र पहने हुए हैं, वो भी सब जागरत हो जाते हैं. तेती खडी रुआ होता हैं, जेता दिला में हका अंग आए, क्योंकि आत्मा उतनी खडी होगी, जागरत होगी, तो जितने पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के अंग उसके रिदाई में अंकित होंगे तो जैसे जैसे उनकी वश्तर आभुशन भी दिखने लगेंगे तो तो वश्तर आभुशन भी पहने हैं ऐसा लगेगा नाकि पहने तो हैं किन्तु सब भूले हुए हैं तो अभी यह याद करने की बात बता रहा है पाच नंग माय कलंगी अब शिर में पाग है और कलगी है तो उसमें भी पाच अलग-अलग प्रकार के रतन है तामें तीन नंग उपर उसमें से तीन उपर है एक मद्य एक अलगता एक मद्य है और एक कलगी से लगता है पाँच रंग जो तो बराबर तो कलगी में ये पाँचों रत्न के रंग है वो समा अनुरूप से प्रकासित होते हैं ये जो कलगी सिर पर लटक रही सुखदाए सिर पर ये कलगी है ऐसे उपर से ऐसे मूड करके ऐ से लटकती है तो बड़ी सुन्दर लगती है जो भूशन रूह नजर भरे तो जानो अरवा देवे उड़ाए यदि इन सारे आभूशनों को दृष्टी में लेते हैं और रिधाय में अंकित करते हैं तो मनों आत्मा इस चरीर को छोड़ करके तो परमधाम में पहुंच जाए कि ऐसी स्थिति होती है सात नंग माय दुगदुः सो सातों जुदे जुदे रंग तो अब वहां ये कलगी के साथ में फिर पाग में तो तहर दुगदुग यह ऐसा ऐसे लटकने से तो वो अलग से उर्भमोतीओं की लड़ियां बगरे हैं तो उसमें साith रंग हैं。 जो साथों जुदे जुदे रंग तो साथ रत्न हैं तो अलग-अलग रंग के हैं। चड़ती जोता आकास में करत माहों माहें जंग उनसे भी प्रकास निकलता है तो उसी इदा आकास में पहुंच जाता है और वो अलग-अलग प्रकार के रंग एक दुसरे से दुन्द करते हों ऐसा लगता है ऐसी सुन्दर्शोभा अक्षराति धामदनी के वश्तरावुषणों की है तो उन सब को रिधाय में अंकित करते हैं तो आत्म जागरत होती है ये कहाना चाह रहे हैं तो अभी ये रखते हैं स्रेक्रिष्न कनायालाल कीजे करता माहों माहें जंगा सात नंग माहें दुग दुगी सो सातो जुदे जुदे रंगा चड़ती जोत आकाशमे चड़ती जोत आकाशमे करता माहों माहें जंगा आकाशमा माहें जंगा स्रीकर्ष्न कनायालाल की GeCon स्रीकर्ष्न कनेयालाल कीडPhone श्रीसदे बुदे घुदें स्री प्राणिनाथा जाहें दुगारें जंगिये झाल झाल